नारायण नारायण दोस्तों, हमारी लाइफ में कभी कभी एक ऐसा मौका आ जाता है, जिस व्यक्ति को हम समझते हैं कि वो हमारा दुश्मन है, वो ही व्यक्ति ही हमारे लिए कार्य कर रहा होता है, हमारे लिए प्रार्थना कर रहा होता है। मैं आपको अपने जीवन से जुड़ी एक सच्ची घटना सुना रही हूँ दोस्तों। मुझे कुछ चांस मिला था बैंगलोर जाने का and I stayed there for nearly fifteen days पंद्रह दिन के लिए मैं रुकी थी। तो एक होटल में मैं रुक गई थी और मैं डेली जहाँ मेरा ऑफिस था वहाँ पर मैं जाया करती थी। फिफ्टीन मैं वहाँ पर एक पास ही में एक रेस्टोरेंट था, उसमें जाती थी। वहाँ रेस्टोरेंट में जाने के बाद में मैंने कुछ दिन बाद देखा कि एक व्यक्ति चुपचाप घुसता था और खाना खाकर और भाग जाता था, चुपके से सबकी नज़र बचाकर चला जाता था। मेरे से देखा नहीं गया। मैंने उसके बाद में भी नोटिस किया, दो तीन दिन लगातार इसी तरीके से हो रहा था कि वो इसी तरीके से आता और खाना खाता और चुपके से गायब हो जाता। तो मैंने जाकर उस रेस्टोरेंट के मालिक से कहा, मैंने कहा भैया आप देखते नहीं हो वो आदमी इस तरीके से करता है? बोला मैडम मुझे पता है वो व्यक्ति आज से नहीं कई सालों से ऐसे ही कर रहा है। बैंगलोर में you know लोगों को हिंदी बोलनी आती, चाहे टूटी फूटी बोलते हैं पर बोलते हैं। एक सबसे बड़ा यही बैंगलोर की अच्छी बात है कि वहाँ आप जाओ तो यू आपको लॉस्ट फील नहीं होता है, वहाँ लोग हिंदी समझते भी हैं और बोलते भी हैं। तो मैंने उनसे कहा तो उन्होंने मुझे जवाब दिया कि देखिए मैडम, मैं जानता हूँ कि ये व्यक्ति खाना खाता है और चुपके से निकल जाता है। आपने कभी नोटिस की एक बात, चलिए आप कल इस व्यक्ति के जब आने का टाइम होगा तो मैं आपको दिखाऊंगा। एज़ यूज़ुअल मैं भी रोज़ की तरह वहाँ पहुँच गई। मैंने कहा चलो खाने का टाइम हो रहा है, और मैं बहुत क्यूरियस भी थी ये जानने के लिए कि वो मुझे ऐसा शॉपकीपर मुझे ऐसा क्या, रेस्टोरेंट का मालिक क्या दिखाना चाहता है। उसने मेरे से कह दिया था मैडम आप रोज़ जितने बजे आती हैं कोशिश करके उससे कम से कम दस मिनट पहले आ जाइएगा। तो उस दिन मैं अपने ऑफिस से थोड़ा सा जल्दी निकल गई, वैसे भी पास में ही रेस्टोरेंट था, इतनी दूर भी नहीं था। मैं पहुंच गई वहाँ पर। मैं गई, उस मालिक ने कहा आप यहाँ मेरे पास खड़ी रहिए। तो काउंटर पे मैं उस मालिक के पास खड़ी रही। उस मालिक ने मुझे देख बोला देखिए देखिए मैडम, वो बाहर इस रेस्टोरेंट के बाहर एक आदमी खड़ा होकर हाथ जोड़कर भगवान से कुछ प्रार्थना कर रहा है। आप जानती हैं वो क्या प्रार्थना कर रहा है? वो कह रहा है नारायण इस रेस्टोरेंट में खूब भीड़ हो जाए, बहुत भीड़ हो जाए, इतनी भीड़ हो जाए कि पग रखने को जगह न रहे, जिससे कि मेरा पेट भर सके। वो इस तरीके की प्रार्थना करता है। मेरे रेस्टोरेंट में भीड़ बढ़ जाती है, इतनी भीड़ हो जाती है, इतनी भीड़ हो जाती है कि कहीं भी पैर रखने को भी, तिल रखने को भी जगह नहीं होती है। फ्रेंड्स, वो आता है, वो खाना खाता है, सबकी नज़र बचाकर चुपके से निकल जाता है।
मैं ऐसे व्यक्ति को अपनी दुकान में से कैसे निकाल दूँ? मैं उसको रंगे हाथों कैसे पकड़ लूँ जिसके कारण मेरी दुकान चल रही है, जो रोज़ रोज़ भगवान से ये प्रार्थना करता है कि हे भगवान, इस रेस्टोरेंट में रश बढ़े तो मेरा पेट चले। तो आपको कभी नहीं, you never know friends, आप किसकी दुआओं से flourish कर रहे हैं, फल फूल रहे हैं। इसलिए कभी भी किसी के ऊपर भी एक्शन लेने से पहले ये ज़रूर सोच लीजिएगा फ्रेंड्स, कहीं ऐसा तो नहीं आप अपने ही पैरों पर आप ही कुल्हाड़ी मार रहे हो। नारायण नारायण friends, see you soon, bye.